नमस्कार दोस्तों, Today Exam के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज है 30 मार्च 2020। तो आज के इस वीडियो में हम 30 मार्च 2020 के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के सवाल बनते हैं उन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे और लास्ट में आपसे भी एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों देखते हैं पहला सवाल। पहला सवाल है, भारत की पहली कोरोना वायरस टेस्ट किट तैयार करने वाली महिला डॉक्टर कौन बनी है? तो दोस्तों भारत की पहली कोरोना वायरस टेस्टिंग किट तैयार करने वाली जो महिला हैं जिनका नाम है मीनल दखावे भोंसले, जिन्होंने भारत का पहला कोरोना वायरस टेस्टिंग किट तैयार किया है। और यह महिला है जो पुणे की माईलैब डिस्कवरी रिसर्च और डेवलपमेंट की प्रमुख हैं। और दोस्तों इन महिला ने जो मूल्यांकन के लिए अधिकारियों को सौंपे जाने से पहले एक बच्चे को भी जन्म दिया है जिनका नाम क्या है? मीनल दखावे भोंसले। अगला सवाल है, वेंटिलेटर क्या है और कोरोना वायरस महामारी के बीच यह क्यों महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों वेंटिलेटर है जो एक मैकेनिकल वेंटिलेटर मशीन है जो खुद से ठीक तरीके से सांस लेने में असमर्थ रोगी होते हैं उनको सांस लेने में मदद करती हैं, जो श्वास नली में एक ट्यूब के जरिए उसको फेफड़ों तक सांस पहुंचाती हैं। यानी कोरोना वायरस का जो मरीज होता है जिनको ज़्यादातर फेफड़ों में यही प्रॉब्लम होती है। यानी वेंटिलेटर क्या है? वेंटिलेटर है जो एक मैकेनिकल मशीन है। अगला सवाल है, हाल ही में राज्यसभा सांसद और सपा नेता बेनी प्रसाद वर्मा का कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गए हैं? तो दोस्तों राज्यसभा और समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता बेनी प्रसाद वर्मा का उन्यासी वर्ष की उम्र में लखनऊ में उनका निधन हो गए हैं, जो सरकार दो बार सरकार केंद्र स्थापित मंत्री भी रह चुके हैं। और दोस्तों ये इन्होंने है जो मुलायम सिंह यादव के साथ मिलकर सपा यानी समाजवादी पार्टी की भी स्थापना की थी, जिनका हाल ही में उन्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। अगला सवाल है, हाल ही में किस देश ने उच्च उन्नत उच्च आवर्ती उपग्रह को लॉन्च किया है? तो दोस्तों हाल ही में America United State Space Force ने अपने सैन्य संसार के लिए एक अति उन्नत उच्च आवर्ती उपग्रह लॉन्च किया है। और इस उपग्रह के साथ ही संयुक्त राज्य अमेरिका ने अपना पहला राष्ट्रीय सुरक्षा मिशन भी शुरू किया है। तो हाल ही में किस देश ने उच्च उन्नति आवर्ती उपग्रह लॉन्च किया है? वो है अमेरिका देश। अब बात आती है अमेरिका की। तो अमेरिका की, की राजधानी क्या है? अमेरिका की राजधानी है वो है वॉशिंगटन डीसी की। और अमेरिका का वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? वो है डोनाल्ड ट्रंप। और अमेरिका की डॉलर मतलब मुद्रा कौन सी है? वो है अमेरिकी डॉलर।
अगला सवाल है, हाल ही में किसने रेपो दर में पिचहत्तर पॉइंट्स की कटौती के साथ चार पॉइंट चार प्रतिशत किया है? तो दोस्तों हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने है जो रेपो दर में पिचहत्तर आधार अंकों की कटौती के साथ इसे चार पॉइंट चार प्रतिशत किया है। और इससे पहले वैश्विक वित्तीय संकट के मद्देनजर साल 2009 में सबसे कम चार पॉइंट पिचहत्तर प्रतिशत की गिरावट दर्ज की थी। तो हाल ही में किसने रेपो दर में पिचहत्तर पॉइंट की दर की कटौती के साथ चार पॉइंट चार प्रतिशत किया है? वो क्या है? रिजर्व बैंक ने। तो बात आती है रिजर्व बैंक की। तो रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? वो हुई थी एक अप्रैल 1935 में। और रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वो है मुंबई में। और वर्तमान में रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? तो वो है शक्तिकांत दास। अगला सवाल है, हाल ही में किस देश ने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में हिस्सा लेने से मना कर दिया है? तो दोस्तों हाल ही में कोरोना वायरस की महामारी के चलते कनाडा देश है जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में हिस्सा लेने से मना कर दिया है। और दोस्तों आपको बता दें कि कोरोना वायरस की महामारी के चलते 2020 में होने वाला टोक्यो ओलंपिक्स हैं जो एक साल के लिए स्थगित कर दिए गए हैं, यानी अब ओलंपिक्स वो होगा है 2021 में होगा। तो हाल ही में किस देश ने जो टोक्यो ओलंपिक्स के लिए मना किया है? वो है कनाडा देश। तो बात आती है कनाडा की। कनाडा है जो एक उत्तरी अमेरिका का एक देश है जिसमें 10 प्रांत और 3 केंद्र शासित प्रदेश हैं। और कनाडा की राजधानी का नाम क्या है? तो कनाडा की राजधानी का नाम है ओटावा। अब दोस्तों लास्ट में अभ्यास सवाल, जिसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। तो सवाल है, हाल ही में भारत में एक दिन के लिए जनता कर्फ्यू कब लागू किया गया है? तो दोस्तों इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो और दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम 10 लाइक का एम करते हैं, उम्मीद करता हूँ आप ये 10 लाइक भी पूरे कर देंगे। और दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।